Hi, first of all online tarot certification course जिसका काफ़ी सारे लोग काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं, वो लॉन्च हो गया है। तो अगर आप प्रोफेशनल टैरो कार्ड रीडर बनना चाहते हैं, टैरो में अपना करियर बनाना चाहते हैं, या फिर अपने फैमिली फ्रेंड्स को हेल्प करना चाहते हैं, या अपनी लाइफ में पॉजिटिव चेंजेस लाना चाहते हैं, आप अपनी लाइफ की प्रॉब्लम्स को, मसलों को सॉल्व करना चाहते हैं, तो आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अभी Early Bird Discount चल रहा है, तो मैं अपनी यूट्यूब फैमिली को यही कहूँगी कि अगर आप वाकई में online tarot certification course को ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस अपॉर्चुनिटी को आप अवेल कर सकते हैं। And pick a card readings के लिए आप लोगों के लिए मैंने एक सेपरेट चैनल क्रिएट किया है, तो जो भी लोग Pick a Card readings में इंटरेस्टेड हैं आप इस चैनल को विजिट कर सकते हैं। इसका लिंक भी आपको नीचे कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। तो चलिए जी, आने वाले हफ्ते का साप्ताहिक राशिफल शुरू करते हैं। ये 22 अगस्त से लेकर 28 अगस्त तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम हम इस रीडिंग को किस साइन के हिसाब से देखें। तो देखिए, टैरो कार्ड रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, आपका मून साइन हो, आपका सन साइन हो, या फिर आपके नाम के हिसाब से राशि हो। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी, शुरू करते हैं आने वाले हफ्ते का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Sagittarius आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं seven of cups and four of swords. और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक एक पॉज आप लेना चाह रहे हैं या ले रहे हैं, रेस्ट, आराम या तो आप करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। कहीं देखिए बहुत एक्टिवली आप किसी भी चीज़ में अपने आप को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, और इसके लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पर कार्ड्स कहते हैं कि एक डिस्ट्रैक्टेड सी एनर्जीज आपकी रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पे अपने गोल, अपने मकसद को या तो आप समझ नहीं पा रहे हैं, देख नहीं पा रहे हैं, या फिर आप फोकस नहीं कर पा रहे हैं, कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपने कोई डिसीजन लेना है, कोई चॉइस लेनी है और आप ये डिसीजन, ये चॉइस नहीं ले पा रहे हैं। इसके लिए भी सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पर कार्ड्स कहते हैं कि हो सकता है आपके पास ज़्यादा ऑप्शंस हैं, ज़्यादा चीज़ें आपके माइंड में चल रही हैं। जब एक चीज़ को आप करना चाहते हैं आपको लगता है नहीं नहीं भाई दूसरी ज़्यादा बेहतर है, जब दूसरी को आप करना चाहते हैं आपको लगता है नहीं भाई तीसरी ज़्यादा बेहतर है। तो इस तरीके से देखिए एक चीज़ पे आप फोकस ही नहीं कर पा रहे हैं।
और कहीं देखिए एक बहुत बड़ा रीज़न ये भी हो सकता है कि आप एक्शन इनिशिएटिव नहीं ले रहे हैं, आप थोड़ा सा you know introspective energies में रहना चाह रहे हैं, चीज़ों को और समझना चाह रहे हैं आगे बढ़ने से पहले, आप अपने ऑप्शंस, अपनी चॉइसेस को और एक्सप्लोर करना चाह रहे हैं आगे बढ़ने से पहले। तो देखिए ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है Sagittarius. लेकिन जब हम बहुत ज़्यादा टाइम लगा देते हैं इस पॉज में या फिर you know अपने ऑप्शंस, अपनी चॉइसेस को एक्सप्लोर करने में, तब हम और ज़्यादा अपने गोल से भटक जाते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। कहने का मतलब ये है कि आप पॉज लें, आराम करें, चीज़ों को और समझें, लेकिन बहुत ज़्यादा टाइम इन्हीं चीज़ों में आप ना लगाएं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the sun and the chariot. और देखिए दोनों ही बहुत ही पॉजिटिव कार्ड्स हैं, दोनों ही मेजर आर्काना के कार्ड्स हैं। तो देखिए पर्सनल फ्रंट इस वीक आपका काफ़ी ब्यूटीफुल या फिर काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। कहीं आप चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर अपने गोल, अपने मकसद की तरफ जाते हुए दिख रहे हैं, एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। देखिए जो एक्शन इनिशिएटिव्स प्रोफेशनल फ्रंट में मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं, वो कहीं पर्सनल फ्रंट में रहते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर ट्रैवल से रिलेटेड प्लानिंग चल रही है, या फिर कैसे एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस आप अपने पर्सनल फ्रंट में लेकर आएँ, आप उसके ऊपर फोकस कर रहे हैं, उससे रिलेटेड कहीं पॉजिटिव चीज़ें भी होती हुई दिख रही हैं। ओवरऑल के लिए एक हैप्पीनेस, एक जॉय, एक सेटिस्फेक्शन रहता हुआ दिख रहा है। जो भी आप कर रहे हैं उससे रिलेटेड एक सक्सेस, एक विक्ट्री या तो आपको मिल रही है या फिर आपको ऐसे लग रहा है अब ये चीज़ को आप अचीव कर लेंगे। और बहुत ज़बरदस्त एक क्लैरिटी भी चीज़ों को लेकर आती हुई दिख रही है। आप बहुत एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में रहते हुए दिख रहे हैं। फन, मज़ा, मस्ती या तो आप करना चाह रहे हैं या फिर आप कर रहे हैं। एंड गाइडेंस है आप लोगों के लिए ट्री का कार्ड है और ये कार्ड कहता है let them go. तो देखिए बहुत ही क्लियर मैसेज है, जो भी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं, किसी लेवल पे परेशान कर रही हैं, उनको ज़रूर आप इस वीक let go करें। वैसे तो हमेशा ही देखिए holding on and letting go का एक प्रोसेस होता है जो हमें you know ख्याल में रखना चाहिए। वो चीज़ें जो परेशान कर रही हैं हमें टाइम टू टाइम उनको let go करना चाहिए। जो चीज़ें हमें सर्व कर रही हैं, हमारे गोल के लिए हमें मोटिवेट कर रही हैं, उनको हमें होल्ड ऑन करना चाहिए। लेकिन इस वीक के लिए खास कर आपके लिए गाइडेंस है कि इस चीज़ का ख्याल आप ज़रूर रखें। एंड चक्रा से आप लोगों के लिए बेस चक्रा का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। और देखिए एक और मैसेज आपको बेस चक्रा का कार्ड देता है कि थोड़ी सी अगर आप अपनी ग्राउंडिंग करते हैं, यानी कि फिजिकल एक्सरसाइज करते हैं, या फिर देखिए पार्क में आप सिंपल you know walk करते हैं, नेचर के साथ कनेक्ट करते हैं, तो इस वीक की एनर्जीज को आप और बेहतर कर पाएंगे। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।